हमने सात फरवरी को ये पीआईएल फाइल की थी और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि हमारे फाइल करते ही उसी दिन बिना सुनवाए सुनवाई हुए सरकार ने रीट लेवल टू की परीक्षा को रद्द कर दिया। अब परीक्षा कौन रद्द कर रहा है यहाँ पर? सरकार के लोग परीक्षा रद्द कर रहे हैं। किसके दबाव में कर रहे हैं वो सरकार ही जाने। अब एक परीक्षा को रद्द कर दिया और एक परीक्षा को रद्द नहीं किया और उस वक्त भी एसओजी की जांच चल रही थी। अब हो क्या रहा है कि सोशल मीडिया पर और स्टूडेंट्स फ्रेटर्निटी के बीच में एक संशय का विषय ये आ रहा है कि कट ऑफ कब आएगी रीट लेवल वन की। ये उन्हीं अभ्यर्थियों के मन में संशय है जिन्होंने लाखों की दलाली को स्वीकार किया है, जिन्होंने पेपर खरीद फरोख्त में अपने आप को लिप्त किया है और उन्होंने उस खरीदे हुए पेपर से परीक्षा पास की है। जो मेहनत फरोश बच्चे हैं, जो मेहनत करके एग्ज़ाम पास करके नियुक्ति चाहते हैं, आज वो ठगे गए हैं। तो अगर नियुक्ति वापस भी आती है सरकार की, अगर ये नियुक्ति रद्द होती है और एक फ्रेश तरीके से अगर नियुक्ति होती है तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी। मगर आज हमको इस बात पर गौरवान्वित महसूस हो रहा है कि इस पूरे प्रक्रिया को हाई कोर्ट के जजेस सुपरवाइज कर रहे हैं। मतलब एसओजी जो जांच कर रही है उस जांच को हाई कोर्ट के जजेस सुपरवाइज कर रहे हैं, उनकी निगरानी में जांच हो रही है। तो ये एक, आप इसको समझिए कि एक ये बहुत अच्छा कदम है क्योंकि हाई कोर्ट खुद मॉनिटर कर रहा है, डे टू डे मॉनिटरिंग हो रही है। आज क्या हो रहा है कि कोई भी नियुक्ति आती है उसका सरकार बढ़ चढ़ के प्रचार करती है कि हम इतने लाख नौकरियां दे रहे हैं, इतनी हजार भर्तियां दे रहे हैं, और उस पर दलाली होती है, पेपर लीक होते हैं।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संतोष पांडे है और मैं फिर इस समय आ गया हूँ आयुष के पास। कल हमने इनसे बातचीत की थी कि रीट वन और रीट टू को लेकर जिस तरह का एक विवाद चल रहा है, कोई कह रहा है कि कट ऑफ चौदह अप्रैल को आ जाएगा, कुछ र्यूमर्स भी उड़ाए जा रहे हैं, कहा जा रहा है कि चौदह या पंद्रह या सोलह तारीख को आ जाएगा, क्योंकि उसके बाद फिर कहा जा रहा है कि नियुक्ति दे दी जाएगी। हमने जो कल वीडियो बनाया था, जो इंटरव्यू लिया था आयुष जी का, उसमें ये बात हमने ये दिखाई थी कि क्या मामला चल रहा है हाई कोर्ट और सरकार के बीच में। उसमें इन्होंने बताया था कि क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। उसके बाद तमाम कमेंट आए हैं और लोगों का कहना है कि ये जो, अ, रीट, अ, रद्द करने की मांग हो रही है, इसमें क्यों किया जा रहा है। कुछ सवाल हैं उनके, उन सवालों को मैं रखूँगा आज। पहले समझते हैं कि क्या वाकई में चौदह या पंद्रह या सोलह अप्रैल को कट ऑफ आ जाएगा, अगर आता है तो क्या होगा। आयुष जी, कल आपके इंटरव्यू के बाद बहुत सारे कमेंट आए हैं इस वीडियो पे, उस पर कहा जा रहा है कि चौदह, पंद्रह, सोलह अप्रैल को कट ऑफ आ जाएगी, उसके बाद उनको नियुक्ति मिल जाएगी, तो उसके बाद क्या हो पाएगा? तो क्या, अ, जो ये बातें कही जा रही हैं वाकई में ये सच हैं या ये हो सकती हैं या नहीं हो सकती हैं?
देखिए, इसमें हम सभी को ये समझने की ज़रूरत है कि इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में हम न्यायपालिका का रुख कब करते हैं। जब अभ्यर्थियों ने 26 लाख अभ्यर्थियों ने ये पेपर दिया, पेपर देने के बाद जब ये ठगा हुआ महसूस किया इन्होंने और इनको किसी ने सपोर्ट नहीं किया, ना तो पक्ष के लोगों ने सपोर्ट किया ना विपक्ष के लोगों ने सपोर्ट किया, तो उसके बाद अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने, जो छात्र हितों के लिए हमेशा लड़ाई लड़ती है और एक छात्र हितों का संगठन है, उन्होंने एक जनहित याचिका न्यायपालिका के समक्ष प्रस्तुत की। आज हुआ यह है कि प्रस्तुत करने के वक्त हमने 7 फरवरी को ये पीआईएल फाइल की थी और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि हमारे फाइल करते ही उसी दिन बिना सुनवाए सुनवाई हुए सरकार ने रीट लेवल 2 की परीक्षा को रद्द कर दिया। अब परीक्षा कौन रद्द कर रहा है? यहाँ पर सरकार के लोग परीक्षा रद्द कर रहे हैं। किसके दबाव में कर रहे हैं वो सरकार ही जाने। अब एक परीक्षा को रद्द कर दिया और एक परीक्षा को रद्द नहीं किया, और उस वक्त भी एसओजी की जांच चल रही थी। अब हो क्या रहा है कि सोशल मीडिया पर और स्टूडेंट्स फ्रेटर्निटी के बीच में एक संशय का विषय ये आ रहा है कि कट ऑफ कब आएगी रीट लेवल 1 की। यहाँ पर कोई भी सरकार की तरफ से आधिकारिक सूचना नहीं आई है कि 14 या 15 या 16 को कट ऑफ या इसकी मेरिट लिस्ट जारी होगी। आज की जो खबर आई है हमारे पास उसमें ये आई है कि कम की जो सत्यापन हेतु दस्तावेज सरकार के पास आ रहे हैं उसमें डिग्रियां फर्जी हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा से लोग दो-दो तीन-तीन लाख में डिग्रियां फर्जी खरीद कर नियुक्ति पाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमारा सिर्फ यही मकसद है कि जो सच है और जो झूठ है वो न्यायपालिका उसमें डिफरेंस कर दे। जिन लोगों ने ये फर्जीवाड़ा किया है उनको जेल जाना चाहिए। और नियुक्ति का सवाल है तो रीट हम वापस भी कंडक्ट करा सकते हैं। ये सरकार का दायित्व है कि रीट का जो परीक्षा है उसको वापस से वो नियुक्ति करा दे।
जो बच्चे जो वीडियो देखे हैं, जो आपका इंटरव्यू देखने के बाद उनका सवाल ये हो रहा है कि आ, हम लोग क्यों मांग कर रहे हैं कि रद्द कर दी जा कर दिया जाए, जो लोग नियुक्ति पाने की कगार पे हैं। उनका ये भी कहना है कि सवाल ये भी करना चाहिए आपको कि जो रद्द कराने की बात कही जा रही है उससे नुकसान होगा। आप कह रहे हैं कि जो गलत हुआ है उसके खिलाफ लड़ाई जारी है, जो चीज़ें नहीं होनी चाहिए थी। इनका ये कहना है, तमाम अभी मैं कुछ समय पहले ही देख रहा था, तमाम ये सोशल मीडिया पर चीज़ें चल रही हैं। कोई कह रहा है कि चौदह को, जैसे मैं पहले सवाल आपसे किया, कोई कह रहा है कि बहुत जल्दी उनको नियुक्ति दे दी जाएगी, उसके बाद क्या होगा। ये चीज़ ज़रा समझाइए आपकी, अगर क्या ये जो आपकी लड़ाई जारी है जिसमें आपने कहा कि छः तारीख को जो वहाँ पर एसओजी उपलब्ध हुई थी कोर्ट में, उसके जवाब से संतुष्ट नहीं होने के बाद कोर्ट ने उसको समय दिया है, क्या उसके पहले चीज़ें हो सकती हैं? क्या कोर्ट को ये लोग इग्नोर कर सकते हैं? अगर करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं? क्योंकि ये तमाम जो सवाल हैं इन बच्चों के मन में हैं जो ये जो इस रीट में शामिल हो रहे हैं।
देखिए, मामला अभी न्यायालय में लंबित है और न्यायालय को इस पर विचार करना है कि नियुक्ति रद्द होगी कि या रद्द नहीं होगी। दूसरी बात, जो अभ्यर्थियों के मन में संशय है तो इस बात को जानना पड़े, जानना बहुत ज़रूरी है। ये उन्हीं अभ्यर्थियों के मन में संशय है जिन्होंने लाखों की दलाली को स्वीकार किया है, जिन्होंने पेपर खरीद फरोख्त में अपने आप को लिप्त किया है और उन्होंने उस खरीदे हुए पेपर से परीक्षा पास की है। जो मेहनत फरोश बच्चे हैं, जो मेहनत करके एग्ज़ाम पास करके नियुक्ति चाहते हैं, आज वो ठगे गए हैं। तो अगर नियुक्ति वापस भी आती है सरकार की, अगर ये नियुक्ति रद्द होती है और एक फ्रेश तरीके से अगर नियुक्ति होती है तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो मेरिट के स्टूडेंट्स हैं उनको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आती है। आज जो राजस्थान में दिक्कत आ रही है, आप इसको समझिए, राजस्थान एक पिछड़ा प्रदेश है एजुकेशन सेक्टर में। आज यहाँ पर पूरा तरीके से भ्रष्टाचार में लिप्त हो चुकी है नियुक्तियाँ, बेरोजगारी राजनीतिक मुद्दा बनकर रह गया है। यहाँ पर सिर्फ रीट का ही नहीं, आरएएस का पेपर लीक होता है, आरएएस में खरीद फरोख्त होती है, एसआई का पेपर लीक होता है, एसआई में खरीद फरोख्त होती है, लाइब्रेरियन का पेपर लीक होता है। मतलब एक पूरी लिस्ट है। ऐसी कोई भर्ती नहीं है जिसको आप कह सकते हो कि शत प्रतिशत बिना ईमानदारी से नियुक्ति मिल चुकी है। अब सवाल इस बात का आता है कि चौदह तारीख को क्या लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। ऐसी कोई आधिकारिक सूचना ही नहीं है कि चौदह तारीख को लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। और हो क्या रहा है इस बात को समझिए, कोर्ट में मामला प्रक्रियाधीन है, एसओजी इसकी जांच कर रही है। तो एसओजी किस चीज़ की जांच कर रही है? एसओजी जांच कर रही है कि ये जो भ्रष्टाचार है, ये जो फर्जीवाड़ा हुआ है, ये जो नकलची का गिरोह है, इसके खिलाफ भ्रष्टा इसके खिलाफ जांच कर रही है। तो जब जांच होगी, जांच अपने जब अंतिम चरण में आएगी तो उससे ये साफ होगा कि पेपर लीक हुआ है कि लीक नहीं हुआ है। आज हम ये नहीं कह सकते कि नियुक्ति रद्द होगी या नहीं रद्द होगी। आज मामला प्रक्रियाधीन है, मामला विचाराधीन है, अभी कोर्ट इसको डिसाइड करेगा। तो इसमें अभ्यर्थियों को क्या जल्दबाजी है? जब पेपर लेवल टू कैंसिल हुआ तब किसी ने ये आवाज़ नहीं उठाई कि पेपर लेवल टू कैंसिल क्यों किया।
तो मतलब अभी ये जो एक माहौल बनाया जा रहा है, चौदह तारीख को जो कट ऑफ आएगी, अभी इसमें कोई कोई बेस नहीं है इसका। एक सवाल और है, तमाम लोग ये उस कमेंट में पूछ रहे हैं, जो जो लोग हमें हमारा आपका इंटरव्यू देखे हैं, वो ये कह रहे हैं कि अगर सरकार सीबीआई की जांच की मांग कराए, जैसा आपने कल ही कहा था कि उसमें मांग होनी चाहिए, तो अभी हाई कोर्ट कई बार स्वतः संज्ञान लेकर के चीज़ों को फिर आगे बढ़ा देती है। अगर हाई कोर्ट को लगता है कि यहाँ एसओजी और सरकार विपक्ष सभी मिलकर के ठीक से काम नहीं कर रहे हैं या उनको सही से गुमराह कर रहे हैं या चीज़ नहीं दे पा रहे हैं, तो क्या ये सीबीआई जांच की मांग जो बच्चे बात कर रहे हैं लगातार उसमें ये कह रहे हैं कि होनी चाहिए, इसके पक्ष में कितना आप हैं और क्या चाहते हैं कि इसमें क्या होना चाहिए?
देखिए, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने जो जनहित याचिका लगाई थी, उसकी मुख्य जो हमारी मांग थी वो यही मांग है कि इस पूरे प्रक्रिया की, इस पूरे जो एसओजी जांच कर रही है, इसकी एक केंद्र संस्थान जो कि केंद्रीय संस्थान है सीबीआई, उससे जांच होनी चाहिए। मगर आज हमको इस बात पर गौरवान्वित महसूस हो रहा है कि इस पूरे प्रक्रिया को हाई कोर्ट के जजेस सुपरवाइज कर रहे हैं। मतलब एसओजी जो जांच कर रही है, उस जांच को हाई कोर्ट के जजेस सुपरवाइज कर रहे हैं, उनकी निगरानी में जांच हो रही है। तो ये एक, आप इसको समझिए कि एक ये बहुत अच्छा कदम है, क्योंकि हाई कोर्ट खुद मॉनिटर कर रहा है, डे टू डे मॉनिटरिंग हो रही है। हाई कोर्ट ने अपने पिछले आदेश में भी एसओजी के जो मुख्य अधिकारी है राठौड़ साहब, उनको तलब किया है, उनको कहा है कि केस से रिलेटेड सारी फाइल्स आप लेकर कोर्ट में आइए, हम एक एक चीज को निष्पक्ष तरीके से जांचेंगे। उन्होंने उनको ये भी मौखिक टिप्पणी दी है कि आप किसी के भी प्रभाव में आकर इसमें जांच को गलत दिशा में नहीं लेके जाओगे। तो अब इस बात से हमको ये एक फ़ायदा होगा, और ये फ़ायदा पूरे छात्र जो समुदाय है उनको ये फ़ायदा होगा कि आने वाले समय में और भी जो भर्तियां होंगी, और भी जो एग्ज़ाम होंगे, उसमें निष्पक्ष तरीके से भर्तियां होगी, समय के अंदर आपको नौकरी मिलेगी और आप रोजगार लेकर आप अपना जीवन व्यतीत कर पाओगे। आज क्या हो रहा है कि कोई भी नियुक्ति आती है उसका सरकार बढ़ चढ़ के प्रचार करती है कि हम इतने लाख नौकरियां दे रहे हैं, इतनी हज़ार भर्तियां दे रहे हैं, और उस पर दलाली होती है, पेपर लीक होते हैं। तो ये लोकतांत्रिक व्यवस्था में अगर जब आप सरकार काम नहीं करती, जब एग्जीक्यूटिव काम नहीं करते, जब नौकरशाह काम नहीं करते, तो आप न्यायपालिका के सामने ही तो आएंगे। ये हमारा सिस्टम है, इसी के लिए भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र व्यवस्था है यहाँ पर। इसीलिए दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कुछ ही दिनों में, ये साफ हो जाएगा। रीट लेवल का पेपर रद्द होगा या नहीं होगा, ये पूरा डिसीजन हाई कोर्ट के ऊपर है। अभ्यर्थियों को हाई कोर्ट से बहुत उम्मीद है कि पेपर वन रद्द होगा, इसकी सीबीआई से जांच होगी और जो इसके गुनहगार है वो सलाखों के पीछे जाएंगे।
तो इस बातचीत में दो बात साफ हो गई है। पहली ये कि चौदह तारीख वाला जो डेट फैलाया जा रहा है वो साफ अभी नहीं है, कुछ उसमें दम नहीं है, अगर आना होता तो आ गया होता। दूसरा ये कह रहे हैं कि इसमें हाई कोर्ट खुद मॉनिटर कर रहा है और मॉनिटरिंग के बाद वो बता देगा, वो डिसीजन जो आएंगे वो सही होंगे। अब इस पूरे प्रकरण में चूंकि लगातार हमने कल ही कहा था कि जितनी भी जानकारियाँ होंगी हम आपके द्वारा ले आने का प्रयास करेंगे, और दूसरा पक्ष हमारे साथ नहीं है जो ये इसको रद्द न करवाने की लड़ाई लड़ रहा है। एक चीज़ और बताइए कि जो बच्चे आपको देख रहे हैं और बड़ी संख्या में उनका कमेंट भी आ रहा है, चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, वो ये जो पूरी प्रक्रिया हो रही है, चुनाव भी है, अगले साल चुनाव भी आ जाएगा और उसके कुछ कुछ दिन पहले तक आचार संहिता लग जाती है, लगभग मिला जुला के एक, एक साल के आसपास का समय बचा है। क्या लगता है कि अगर रद्द होने के बाद फिर से वो चीज़ें सही हो पाएगी और कंडक्ट होंगी परीक्षाएं और फिर उसके बाद उनको फ्रेश वे में चीज़ें हो पाएंगी, इस पूरे जो आप समीकरण को देख रहे हैं इसके बाद?
देखिए, हमने अपनी पीआईएल में एक मांग ये भी रखी है कि आने वाले समय में जो भर्तियाँ होनी चाहिए उसमें एक संस्था को नियुक्त करना चाहिए, जो हो सकती है केंद्र की संस्थान हो, हो सकती है कोई प्राइवेट संस्थान हो, जिससे ये नियुक्तियाँ करानी चाहिए। एक ओपन टेंडर होना चाहिए इसका। ओपन टेंडर से आप इसको जांच करके एक संस्था को चूज़ करें कि वो संस्था इस नियुक्ति को टाइम बाउंड मैनर में कराए। अब जो आपने एक सवाल उठाया है कि आने वाले समय में चुनाव भी है, तो मैं कहना चाहता हूं कि युवाओं का जो भविष्य है वो चुनाव आधारित नहीं है। 26 लाख अभ्यर्थियों ने इस पेपर को दिया है। अगर कुछ राजनीतिक दल या कुछ नेता इस पे अगर राजनीति करते हैं तो ये बहुत समाज का एक बहुत बुरा रवैया होगा। इस पे राजनीति नहीं होनी चाहिए। जो युवाओं ने पेपर दिया है उनको नौकरी समय पर मिलनी चाहिए। जिन लोगों ने इसमें गलती की है वो जेल जाने चाहिए और इसको एक बेहतर प्रक्रिया बनानी चाहिए। राजनेताओं को तो एक ऐसा दृश्य दिखाना चाहिए कि समय पर भर्ती हो रही है, समय पर नियुक्तियां हो रही हैं और भ्रष्टाचार मुक्त हो रहा है। हम राजस्थान में रह रहे हैं, या हर पेपर में कोई ना कोई घोटाला हो रहा है, हर पेपर का कोई ना कोई घपला हो रहा है और हर पेपर की नियुक्ति होने के बाद हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाती है। ये पता है अभ्यर्थियों को, अभ्यर्थियों को ये पता है। सिर्फ वही अभ्यर्थी आवाज़ उठा रहे हैं इसके खिलाफ जिन लोगों, जो लोग इस सौदेबाजी में लिप्त हैं।
तो अब हम चाहेंगे कि एक जो आप कंक्लूजन ये बताइए, जब तक कट ऑफ नहीं आ रही है, जब तक उनकी नियुक्तियां नहीं हो रही हैं और जब तक सुनवाई दूसरी नहीं हो जाती है, अब, अब उनके लिए क्या संदेश है जो बच्चे ये इस इंतज़ार में हैं कि रद्द हो जाएगी और फिर से चीज़ें होंगी? आखिरी सवाल है इस पूरे इंटरव्यू का।
मेरा सभी से यही संदेश है कि थोड़ा सा और पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आने वाले समय में दो हफ्ते बाद हाई कोर्ट में सुनवाई होगी। सुनवाई में ये साफ हो जाएगा कि रीट लेवल वन रद्द होगी या रद्द नहीं होगी और इसकी जांच केंद्रीय संस्थान से होगी या नहीं होगी। क्योंकि ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि 26 लाख लोगों का भविष्य हाई कोर्ट के सामने है। तो ये आने वाले समय में ये तय होगा। और आज मैं एक और बात कहना चाहता हूँ, अगर सरकार आनन फानन में आकर कट ऑफ जारी भी कर देती है तो भी मैं इसकी आपको गारंटी दे सकता हूँ कि ये रद्द हो सकता है, क्योंकि ये पूरा मैटर हाई कोर्ट के समक्ष है। हाई कोर्ट जो सच है और क्या झूठ है उसमें से तुलनात्मक दृष्टिकोण रखते हुए वो देखेगा क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है और उसका वो अपना रिजल्ट देगा। इसलिए ये कोई गारंटी नहीं है कि आज अगर सरकार आनन फानन में आकर चौदह या पंद्रह या सोलह तारीख को नियुक्ति दे भी दे तो वो कैंसिल नहीं हो सकती है। भ्रष्टाचार हुआ है, ये अभ्यर्थियों को पता है। आज समाज में और मीडिया जगत में इतना एविडेंस अवेलेबल है कि घर घर में लोगों को पता है कि रीट में फर्जीवाड़ा हुआ है, करोड़ों का गबन हुआ है, राजनेताओं का इसमें इन्वॉल्वमेंट है, पक्ष के भी लोगों का इन्वॉल्वमेंट है और विपक्ष के लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि सब चुप बैठे हैं।
इसमें खाली कुछ संगठन हैं जो इसकी न्यायिक तरीके से इसका लड़ाई लड़ रहे हैं। तो अभ्यर्थियों को हमारे साथ आना चाहिए और इस पूरे जो बेरोजगारी के ऊपर राजनीति होती है और जो फर्जीवाड़ा है उसको मिटाने में हमारा सहयोग करना चाहिए।
तो आयुष से हमारी दूसरी ये इंटरव्यू है और हमने इसमें बातचीत कर लिया है। इन्होंने बता दिया है कि जब तक कोई इसमें हाई कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता तब तक चीज़ें चलती रहेंगी और अभी चौदह का जो कट ऑफ की बात हो रही वो बहुत सत्यता उसमें कोई नहीं है। हम प्रयास करेंगे कि आपको अगले इंटरव्यू में जब हाई कोर्ट का डिसीजन आता है या जिस दिन सुनवाई होती है उसमें आयुष से फिर हम इंटरव्यू करने का प्रयास करेंगे कि उस दिन क्या हुआ और आगे क्या हो रहा है। लगातार उन अभ्यर्थियों के लिए हमने ये इंटरव्यू किया है, चूँकि लगातार उनके सवाल हो रहे हैं और वे जानना चाहते हैं कि वाकई में क्या सरकार इसको लेकर के कितना संजीदा है। कोर्ट, लोग कहते हैं कि कोर्ट भी कई बार उनकी बातों को नहीं सुनता है, इसलिए आयुष को हमने आज फिर इनसे एक इंटरव्यू किया है और समझा है कि वाकई में कोर्ट भी कितना संजीदा है। लगातार देखते रहिए पोल टॉक और हम इस तरह के इंटरव्यूज लेकर के आने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।